Hello students, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे top ten tricks to learn solid state. इस वीडियो में solid state चैप्टर से related top ten important tricks को डिस्कस करने वाले हैं। तो इसके लिए एकदम बेसिक से स्टार्ट करने वाले हैं, तो बिना स्किप किए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो कोई भी यूनिट सेल जो होता है वो सिक्स पैरामीटर्स पर डिपेंड करता है, A B C and alpha beta and gamma. A B C जो है वो उनके एक्सियल लेंथ होते हैं, जिन्हें हम एजेज भी कहते हैं, और जो अल्फा बीटा गामा होते हैं वो उनके एक्सियल एंगल्स होते हैं। तो कौन सा एंगल किन दो एजेज के बीच में है, इसे कैसे याद रखें? फॉर एग्जांपल, अगर क्वेश्चन हो कि बीटा एंगल किन दो एजेज के बीच में है, तो इस टाइप के क्वेश्चन के लिए एक सिंपल सा ट्रिक है। तो करना क्या है कि ये जो एक्सियल एंगल्स हैं इन्हें वर्ड्स में लिख लेना है, अल्फा बीटा एंड गामा। अब देखिए ये जो अल्फा वर्ड है वो ए से स्टार्ट हो रहा है, बीटा वर्ड बी से स्टार्ट हो रहा है और गामा वर्ड जी से स्टार्ट हो रहा है। तो अगर हमें निकालना हो angle between edges B and C तो कौन सा होगा? तो ये ट्रिक याद रखिएगा, ए बी सी। हमें ए बी सी को कंप्लीट करना है, तो बी और सी तो पहले आ चुका है, बच गया है लेटर ए, और ए से होता है अल्फा, तो इनके बीच का एंगल अल्फा होगा। अगर निकालना हो कि angle between edges A and C तो कौन सा एंगल होगा? तो यहाँ पर ए और सी तो पहले ही आ चुका है, बच गया है लेटर बी, और बी से होता है बीटा, तो इनके बीच का एंगल बीटा होगा। अब angle between edges A and B, तो यहाँ पर बच गया है लेटर सी। अब लेटर सी से तो कोई एंगल नहीं है, तो जो बचा हुआ है यानी कि गामा, ये हो जाएगा इनके बीच का एंगल। इसके बाद हम सीखेंगे seven crystal system. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये जो सॉलिड क्रिस्टल्स होते हैं वो सेवन टाइप के होते हैं। तो इन क्रिस्टल सिस्टम को याद कैसे रखें? इन्हें याद रखने के लिए एक सिंपल सी लाइन है जो हमें याद रखनी है, उससे हम इजीली इन्हें याद रख सकते हैं। वो लाइन है क्यूट आवर मदर। काफ़ी सिंपल सा सेंटेंस है क्यूट आवर मदर। यहाँ पर सी यू से होता है क्यूबिक, टी ई से होता है टेट्रागोनल, आवर से हो जाएगा ऑर्थोगोनल, एम ओ से मोनोक्लिनिक, टी से ट्राइक्लिनिक, एच ई से हेक्सागोनल और आर से रोम्बोहेड्रल। ये हमारे पास seven crystal systems आ गए। अब बात आती है कि हम इनके एक्सियल लेंथ को कैसे याद रख सकते हैं। एक्सियल लेंथ होती है ए बी सी, तो इजीली हम यहाँ पर लिख लेंगे A equals to B equals to C. ऐसे ही सबके लिए लिख लेंगे A equals to B equals to C.
अब देखिए हमने लिख लिया सबके लिए A equals to B equals to C. अब इसमें एक नंबर हमें याद रखना है ज़ीरो वन टू। ऐसे ही नीचे से लिखेंगे ज़ीरो वन टू और ये बीच वाले में टू। अब इसका मतलब क्या है? ज़ीरो मतलब एक भी नॉट इक्वल का साइन नहीं आएगा, वन मतलब कि एक नॉट इक्वल टू का साइन आएगा, टू में दो नॉट इक्वल के साइन आएंगे। यहाँ पे भी टू है तो दो नॉट इक्वल के साइन, टू है तो दो नॉट इक्वल के साइन, वन है तो एक नॉट इक्वल का साइन और ज़ीरो यानी कि एक भी नॉट इक्वल का साइन नहीं आएगा। Zero one two, two two one zero. तो इजीली हमें एक्सियल लेंथ याद हो गए कि क्यूबिक के लिए सारे इक्वल होते हैं, टेट्रागोनल में एक नॉट इक्वल होता है, ऑर्थोगोनल, मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक में कोई भी इक्वल नहीं होते हैं, हेक्सागोनल में एक नॉट इक्वल होता है, रोम्बोहेड्रल में सारे इक्वल होते हैं। अब बात आती है एक्सियल एंगल की। हम उनके एक्सियल एंगल्स को कैसे याद रख सकते हैं? तो एक्सियल एंगल के लिए ये जो टॉप थ्री मेंबर्स हैं इनके सारे एंगल्स इक्वल होंगे और इक्वल टू 90 डिग्री होंगे। Alpha equals to beta equals to gamma equals to 90 degree. तो इस तरह से हमें तीन मेंबर्स के एंगल तो मिल गए। अब बात आती है मोनोक्लिनिक की। मोनो मतलब एक, मतलब कि एक जो होगा वो not equal to 90 degree होगा, बीटा जो होगा वो not equal to 90 degree होगा, और यहाँ पर बचा क्या, alpha equals to gamma equals to 90 degree. Monoclinic के लिए alpha equals to gamma equals to 90 degree and beta is not equal to 90 degree. अब आया ट्राइक्लिनिक। ट्राई का मतलब होता है तीन, मतलब कि तीनों angles not equal to 90 degree होंगे, ना वो आपस में इक्वल होंगे ना ही वो 90 डिग्री के इक्वल होंगे। अब आती है हेक्सागोनल। हेक्सागोनल में होता है alpha equals to beta equals to 90 degree और जो इसका गामा होता है उसकी वैल्यू होती है 120 डिग्री। और रही बात रोम्बोहेड्रल की, तो यहाँ पर सारे एंगल्स आपस में तो इक्वल होते हैं but they are not equal to 90 degree. तो इजीली हम याद रख सकते हैं कि पहले के जो थ्री मेंबर्स हैं उनमें सारे एंगल्स इक्वल होंगे और वो 90 डिग्री के इक्वल होंगे। मोनोक्लिनिक में beta not equal to 90 degree होगा, ट्राइक्लिनिक में सारे एंगल्स ना आपस में इक्वल होंगे ना ही वो 90 डिग्री के इक्वल होते हैं। हेक्सागोनल में गामा इक्वल्स टू 120 डिग्री होता है। रोम्बोहेड्रल में सारे एंगल्स इक्वल होते हैं but not equal to 90 degree होता है। ये एक सिंपल सा ट्रिक है जिससे कि हम एक्सियल लेंथ और एक्सियल एंगल्स को भी लर्न कर सकते हैं और सेवन टाइप के क्रिस्टल्स को याद रख सकते हैं। इसके बाद हम सीखेंगे trick for contribution of atom in different type of crystal lattice.
तो इसे समझने के लिए मान लीजिए कि ये एक यूनिट सेल है और इसमें एक एटम है जो कि जस्ट इसके सेंटर में है। अब हमें क्या करना है, इस एटम को मूव करवाना है और मूव करवाकर इस एटम को यूनिट सेल के कॉर्नर तक ले जाना है और हमें जो मूवमेंट करवाना है वो केवल अलोंग द एक्सिस मूवमेंट करवाना है। तो देखिए अभी जो आपका एटम है वो बॉडी सेंटर्ड है, बॉडी सेंटर्ड एटम। अब क्या करेंगे, ये जो एटम है इसे वाई एक्सिस के अलोंग मूव करवा के इस फेस तक ले जाएंगे। तो ये जो एटम है जो कि यूनिट सेल के एक फेस पर है वो कौन सा होगा, फेस सेंटर्ड एटम होगा। इसके बाद हम इस एटम को कहाँ ले जाएंगे, इसे मूव करवाकर यूनिट सेल के एज पर ले जाएंगे। तो अब ये जो एटम है ये क्या हो गया, एज सेंटर्ड एटम। इसके बाद फाइनली इसे हम मूव करवाकर इस यूनिट सेल के कॉर्नर तक ले जाएंगे। तो अब ये जो एटम है वो हो जाएगा कॉर्नर सेंटर्ड एटम। इन एटम्स का यूनिट सेल के अंदर कितना कंट्रीब्यूशन है यही इस ट्रिक में हम सीखेंगे। तो जो बॉडी सेंटर्ड एटम है इसका कंट्रीब्यूशन हो जाएगा वन। अब फेस सेंटर्ड एटम का कंट्रीब्यूशन कितना होगा वन यूनिट सेल में, तो ऊपर ये जो वन है इसका हाफ कर दीजिए। इसके बाद क्या है, एज सेंटर्ड एटम, तो जो ऊपर है उसका हाफ कर दो। हाफ का हाफ क्या होगा, वन बाई फोर। इसके बाद है कॉर्नर सेंटर्ड एटम, तो कॉर्नर वाले एटम का एक यूनिट सेल के अंदर कितना कंट्रीब्यूशन होगा, वन बाई फोर का half equals to one by eight. तो ये था एक आसान सा ट्रिक। इसके बाद हम सीखेंगे simple cubic unit cell, body centred cubic unit cell और face centred cubic unit cell. तो सबसे पहले हम सीखेंगे सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल। इसमें एट कॉर्नर्स हैं और हर एक कॉर्नर में एक एटम है, तो total eight corner centred atom है। और कॉर्नर सेंटर्ड एटम का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, वन यूनिट सेल में वन बाई एट होता है। तो हो जाएगा eight into one by eight equals to one. तो नंबर ऑफ एटम्स कितने हो गए सिंपल क्यूबिक में, वन। इसके बाद है बॉडी सेंटर्ड, तो बॉडी सेंटर्ड में भी हर एक कॉर्नर में एक एटम है, तो total eight corner centred atom है और इसका कंट्रीब्यूशन होता है वन बाई एट, तो हो जाएगा eight into one by eight. साथ ही साथ इसके बॉडी सेंटर में एक एटम है और बॉडी सेंटर्ड एटम का कंट्रीब्यूशन होता है वन, तो हो जाएगा plus one equals to two. तो body centred cubic unit cell में नंबर ऑफ एटम्स कितने हो गए, टू।
इसके बाद है फेस सेंटर्ड, इसमें भी एट कॉर्नर सेंटर्ड एटम्स हैं और इनका कंट्रीब्यूशन होता है वन बाई एट, तो हो जाएगा eight into one by eight. साथ ही साथ हर एक फेस में एक एटम है और टोटल सिक्स फेसेज हैं यूनिट सेल में, और फेस सेंटर्ड एटम का कंट्रीब्यूशन कितना होता है वन यूनिट सेल में वन बाई टू होता है, तो हो जाएगा six into one by two equals to four, यानी कि फोर एटम्स। तो सिंपल क्यूबिक में वन एटम, बॉडी सेंटर्ड में है टू एटम, फेस सेंटर्ड में है फोर एटम्स। अब इसके बाद हम सीखेंगे कोऑर्डिनेशन नंबर। तो कोऑर्डिनेशन नंबर के लिए ट्रिक है कि जब नंबर ऑफ एटम वन हो तो कोऑर्डिनेशन नंबर होगा सिक्स, और उसके बाद जितना एटम बढ़ेगा उतना ही टू ऐड करते जाना है। जैसे कि बॉडी सेंटर्ड में टू एटम है, यानी कि एक एटम इंक्रीज हो गया है, तो सिक्स में एक बार टू ऐड करेंगे तो हो जाएगा एट। उसी तरह से फेस सेंटर्ड में फोर एटम है, यानी कि थ्री एटम इंक्रीज हो गया है, तो सिक्स में थ्री टाइम्स टू ऐड करेंगे तो हो जाएगा six plus two plus two plus two equals to twelve, twelve coordination number. तो इस तरह से हम कोऑर्डिनेशन नंबर को फाइंड कर सकते हैं। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.